अधिई तूद्फेस बद ले बदबु आ रहे होगी उसे ठेक ले मुझे पर पंच मार रहा है यह तुझाए पापा को भी मार बेटा बाहर मार अजो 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 इसको भी और बार ये तो हसने लग या मुझे अपे इसा समझ रखा यह जब भी रोए ना तौह मेरे पास लेकर आजा अजी सुनी एक कुछ कहां नहीं रहा है कि जो मुझे देदो मुझे दो मेरे पास आओ मेरे पास आजय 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 तो अ झाए यह तिवी देखो तो पाल चल रही है सुनिया जी इसने फिर से रहना शुरू कर दिया कहा है ना इसकी चिंता तु मुझ पर छोड़ दो आजा यह आटो वार एंकल है इनको मारो तो मारो आपने बच्चे को समाल लो नहीं तो तुम्हारे लिए ही मुश्किल खड़ी करेगा वह रास्ता भटक गया है सर नजर रखनी चाहिए थी कितना पढ़े लिखे हो भाई तेंद पेलूं सर डिगरी तो है नहीं तेरे पास और मुझे सला दे रहा है मार के भी देख लिया उसे बंटी को क्यों मारा तुने मुझ क्यों बना रहा है अब कोई फाइदा नहीं चल हाथ मिकल मार खाकर रोने की जगा तु एंजॉय क्यों कर रहा है मारने में भी मज़ा मार खाने में भी मज़ा है और मारो मारने में भी मज़ा और मार खाने में भी मज़ा ये क्या बात हुई सर ये बच्पन में ऐसा है तो बड़ा हो के क्या करेगा कर दो कर दो कर दो करूँ आए समझ न क्या न करूँ जर दीवर उसे अपना में फुड़ू नेरे खुदा पता तुभी क्या करूँ सरा देखो यादा दुनिया का जगडा देखो लोगों के पंगे होगे पे परवा पन ऐसा स्याना कोई भी बत्ये न जो लपड़ा करते उसको न तू छोड़ना कर. T जलबा! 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 जल्वा, कल जल्वा जल्वा, कल जल्वा, कल जल्वा, कल जल्वा जल्वा, कल जल्वा गली गली में है क्यों छदऻा बच्च के संभल के निकल तु जा कर ननुके बिर भी लपडा जोर से खिर एक किक तुमता सुझे ना जब ये मामला चारों तलब होने लगे हमला पंचे निकल जाने बबुवा खुशियारी यही है यारा ज़र देखो यारा दुनिया का कदरा देखो लोगों के पंगे होके बेपरवा पंचा तुसे आना कोई लिपते ना जो लगपना करते उसको ना पुझोड़ना कर चलवा कर चलवा कर चलवा कर चलवा उसके बाद क्या हुए सेर उधर देखो तुम लोग स्टूडेंट्स हो या गुंडे हो जो बीच सडक पर जगड़ा कर रहे हो आज के बाद अगर किसी भी जगड़े में तुम लोग नजर आए ना तो पीडी एक के तहट अंदर कर दूंगा समझ में आया इन दोनों ग्रूप के लड़कों के नंबर और अड्रेस सेपरेट नोट करके इन लोगों को छोड़ दो चलो जाओ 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 चलो सब लोग यहां के साइन करो क्या हुआ सर कौन से बैच से हो मेरा कोई बैच नहीं है सर फिर रोड पर ऐसे जगड़ा हो रहा था तो मैंने सोचा कि पार्टिसिपेट करने के लिए वहां कोई कबड़ी का खेल चल रहा था कौन से पढ़ाई कर रहा हूँ सीबी एसी से सीए कर रहा हूँ तुम्हारी पढ़ाई लिखाई के लिए तुम्हारे गार्जियन लाखों खर्च कर रहे हैं और तुम लापरवाह होकर जगड़े के मजे ले रहे हो जिस उमर में पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए उसे वेस्ट कर रहे हो अगर ये बात को फोन करके पुलिस टेशन आने के लिए करो इसकी तो आदत हो गई है सर इसे अंदर डाल दीजे अक्कल आ जाईगी पापा सुनो कॉंस्टेबल सर इस लड़के को छोड़ दो और इसके बाप को शाम तक अंदर रखो बेटे की गलती की सजा बाप को मिले ये किस कानून मे लिखा है सब कुछ बता दिया क्यों सर बस एक बार बिल्कुल भी नहीं लाइफ में जब कभी भी ये जगड़ा करेगा मैं हर बार तुम्हें ही अरेस्ट करूंगा तो यह है मामला सर आपका टाइम खराब था इसलिए आप इंस्पेक्टर की नजर में आ गए वो तो पहले से ही हीला हुआ है अगर हो सके तो अपना मुहला बदल लो अगर मेरी बात मानों तो आपको यह शहर ही बदल देना चाहिए अगर आप यह सोच रहें के टेंथ फिल की सलाह क्यों मानूं तो सेम प्लेस रेगुलर मिलेंगे फिर आगे की कहानी भी सुन लूंगा क्या हुआ कोई बुरा सपना देखा क्या हाँ जी मेरे बेटे के दुश्मनों ने आपको जौन से मार दिया है ऐसा सपना देखा मुझे भी इसी बात का डर था कि एक नहीं दिन वो लोग मुझे जरूर मारेंगे पर यह तो बताओ मुझे उन्होंने मारा क्यों सिर्फ सपन अन्होंने वजह नहीं बताई कि बचपन में पिताजी से छिपकर सिगरेट पीता था एक दिन पिताजी को पता चल गए तो उन्होंने मुझे मारा नहीं बलकि पूछा कि क्या तुम्में सिगरेट पीना पसं अगले दिन मेरे रूम में सिगरेट ही सिगरेट थे और मेरे पिता ने मुझे रूम में बंद कर दिया ये कहकर कि जितने सिगरेट मैंने तुम्हारे रूम में रखें सारे के सारे तुम्हें पीने और कमरा बंद कर दिया यह सही है यह उठो उठो अरे एक सीन दिखाता हूं उठो ओहो आधी रात को कौन सा सीन दिखा एंगे और फिर मैं रात भर सिगरेट पी पी कर फेंकता गया और सबेरे तक मैंने सारी सिगरेट पी ली फिर सिगरेट के दुए से मुझे एकदम नफरत सी हो गई उस वक्त के ब उनके पीच में रहकर वो लड़ाई जग्रे भूल जाए। आप पागल हो गए हैं क्या, हम लोग उसके साथ हैं तो इतना उचल रहा है वो, हम नहीं रहेंगे तो पता नहीं क्या करेगा। पागल तुम हो गई हो, अरे हम हैं इसलिए तो वो इतना उचलता रहता है ना, जब वहाँ पर रहेगा और जगड़ा हुआ तो जगड़ा सट्ल करने के लिए मैं नहीं रहूँगा, चोट लगी तो मधम लगाने के लिए उसकी मा यानि तुम नहीं होगी मा, रोते हुए दूसरे रोते हुए बच्चे के सामने बिठा दिया जाए तो बच्चा चुप हो जाता है, ऐसा कौन सा गाम है जी? तिरूपुरम आंधरा और तमिल लाडो के बॉर्डर पर है, जब आंधरा और तमिल लाडो अलग हुआ तो तिरूपुरम के बीच में से वो रास्ता निकला, गाओं के एक तरफ तमिल लोग रहते हैं और दूसरी तरफ तेलकु लोग रहते हैं, इस गाओं के लोग उस गा में नहीं आ सकते एक दूसरे को मारते काटते अतनी जिन्दगी गुजार रहे हैं इस गाउं के बीच लकीर इसलिए खीची गई ताकि तुम लोग एक दूसरे की जान ना लो लेकिन तुम तो एक दूसरे को मारने पर तयार और केशब तुमने उसका पांग क्यों काटा क्या करते शर्पण campaign हर बात पे जग्णा करने के लिए तैयार रहते हैं लगीर किसलिए खीची गई कि लोग इधर ना आ सके और इधर के लोग अधर ना जा सकें आपकी जबान रखना में आकर हमारे आदमी को काटना चाहते तो हम क्या करें गुत्ते की दुम कभी भी सीधी नहीं होती ऐसी गलती इन से दुबारा ना हो इसी लिए टांग काट कर कॉल कर दिया हमने पहले हमारे आदमों को उक्सा कर अपने एरियों बुलाया और अब तु लोग बास अप्लट रहे हो दोखे बास कहीं के मुत्तू पंचायत में किस तरह बात करनी पता नहीं क्या जायदा जागीर होने से को इंसान बढ़ाने होता गांव अच्छा होना चाहिए दिल अच्छा होना चाहिए एक टांग चली गई तो तुम ऐसी हरकते करोगे कितने लोगों की जाने चलीगे उसका क्या तुम दोनों को मैं आखरी चेतावनी दे रहा हूँ इसे चेतावनी समझो या फिर कुछ और आज के बाद कोई भी शक्स इस तरफ से उस तरफ और उस तरफ से इस तरफ आया तो बिलकुल अच्छा नहीं होगा यह आखरी चेतावनी है इसके बाद पंचायत कारवाई कर सक कि वे उसके घरवालों को दे दो जी सर पंजी कुट्ट्य के पास दुम होती है पर दिमाग नहीं होता चलो रहे यह क्या बाई कि हमारे आद्मी की टांग काटके हमारी बेजस्थ इतना सब कुछ होने के बाद हमारे साथ कौन आएगा कोई न कोई तो इस दुनिया में होगा ही जो मेरा ये काम करेबा तिरोपुरम वहाँ पर एक इंजीनिरिंग कॉलेज है वहाँ पर दोनों लोग पढ़ सकते हैं बस कॉलेज के अंदर नियम यह है कि जगडा नहीं होना चाहिए इसलिए जमीदार ने वहाँ पर एक नियम बना किया है लगता सब कुछ फिक्स हो गया है अब उसे कैसे भी कंवेंस कर लीजी अप मेरी कंपनी वालों ने मेरा ट्रांसफर तिरूपरम कर दिया और अभी पोस्टिंग के लिए सिर्फ दो महीने है और तुमारा से मिस्टर में शुरू हो जाएगा इसलिए मैंने तेरा एड करता है क्या लगता है आप लग नहीं रहोगे तो मैं जीऊंगा नहीं पापा आपने मुझे समंदर में भी धकिल दिया ना मैं मचली पकड़के उसको फ्राइब करके खा जाओंगा समझ गए ना मैं कहीं पर भी जी सकता हूं अरे बेटा मा तुम फिक्र मत करो मैं बात कर अरे तू ऐसे बात कर रहा है कहीं तरहीं बस ही ना छूट जाए मुझे यह डार है कि अधाटा कि मा का ख्याल रखना आठेगा जल्दी फागों यहां से करी इसका मूद ना चेंज हो जाए तरब द्रब रखना तरब द्रब रखना तरब अरो तरब रखना ए। तरब बुरब पूर बढ़ा है उप सब कर दो थे इसकता हो उल्दी जहा झा ह। भाईया ये खेती ये पहाड़ियां ये हर्याली ऐसा लगता है आप मुझे किसी दूसरे राज़्य में लेकर आए हो हरे नहीं नहीं हम लोग इसी राज़्य में है भाई मुझे तो डाउट था हम अपने राज़्य में है वो खेती दूसरे राज़्य में है क्या कहा हां सर य काँ जाते ही तेरी आवाज में कितना फर्क आ गया है उतरते ही फोन कर लिया तुने आवाज तो बदलेगी ना पापा पॉलिशन से भरे शहर से निकाल कर अचानक साफ सुत्रे वाता उरण में भेजोगे तो चेंज़ेस तो होंगे इना इतना कॉममन सेंस नहीं है फैदराब नहीं सांबरोनाा आटली सांबर बाता इढ़ी है मब एल्म सांबर वाद ड्करियाant को छुका अधा फॉन करता हूंँ wall मिनिलिन पापा यहाँ ल२ियर्ज हमार में बहुत कुश्च अइस धुश्च आरे और ले लो पेटा, सो रुपय में, ले लो, अरे, सो रुपय में कौन खरी देगा, यार, कोई पागिली खरी देगा, यह क्या है, जी यह दिछ रास्ता बांथ कर रखा है, यह दिखो, यह होटल है, ठीक है, खाते भेए बात कर लेते हैं, आज़ा, भाई, टू-फ्लेट संबर इ मेरे होटल में कदम रखते ही इतने सारे ग्रहाग आ गए दो प्लेट सामर इट ले ज़रा चल्दी यहां अरे बेवकोफ नीबु कोई इतनी बड़ी तलवार से काटता है छोटे चाकू से काटते हैं रुख ज़रा पूरा खराब होगे ना पागल कहींगा हिंदी समझ में नहीं आती गया कितनी बार बोला पड़ेगा सामर इट लिदे जल्दी तुम सब को मेरे बार में पता नहीं है अभी बताता है तुम लोग आदमी हो कि जानवर हो यार ऐसे कैसे हो सकते हो तुम लोग अरे जगड़ों में इंट्रेस्ट मैं भी तो रखता हूं लेकिन ऐसे सामबार इट्ली के लिए जगड़ा करना अच्छी बात नहीं है यार अच्छा मेरा बैग लिलू मैं अरे जादा कम से कम आप तो इन्हें समझा ही सकते हैं ना जाँ लो ऑ्राद़ मेरा गो देख सेकते हां अ करो रखता हैं लोग जगड़ों में रह दोसasto का करो करो अदोसे करेंगक़ करना अच्छी ही जग्या संदम में हो ध्यार व्यार अबार अज़ो अबर इख सिन अष्छी है यह व्यार इख अबर र्भार अ nerknत हैं उत्स अब कि भाई थंड़ा पानी पीलो लो लो पीलो अरे कोई बखरी को गाड़ी से उड़ा दिया एसी पूरी फैमिली पीछे पड़ गती मेरे वो क्या है कि दो दिन पहले उसको आजमी दर आया था उसकी टांग काट डाल हुझे भाई तुमको कहां जाना है पहली बार तिरूपूरम में कोई उदर जाने के बाद सवालये यहां कोई झूटव वी पूलीस वाले के पास नहीं जाता है तो फिर बाई कहां से आएगी लगता है यह बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग है अच्छा असल में यह जगड़ा क्या था यह तुम पढ़ने के लिए हो ना तो पढ़ाई करो ना फाल तुम में इस लफटे में पढ़ने की कोई जरूत नहीं है ठीक है पर हमारे कॉलेज के अंदर जगड़ा क कोई चांसी नहीं है प्रिंस्पल परमात्मा आदमी है एक दम स्क्रिक्ट है प्रिंस्पल के इजाज़त के बिना कॉलेज बो कोई पंक्छी भी पर निवार सकता तमिल वाले हो या तेल्गु वाले वो सब कॉलेज के बाद एक बार कैमपस में कदम रख दिया ना तो सब एक समान उनके रूल के इसाब से चलना पड़ता है जिसे भी कॉलेज में पढ़ाई करनी है उनके होस्टल में सबको मिलके ही रहना पड़ता है इन दोनोंने मार पी अच्छा फिल्म देखी हां सच में यार रजनी कान की एक्टिंग का तो जवाब नहीं रजनी कान तमिल से जादा अच्छा काम त्यल्गु में करते हैं इनकी बातों से लगता है रजनी कान से यह कुछ ज्यादा ही इंस्पायर है रिखा वन वीक के लिए नहीं इन लोगों को वन मंथ के लिए सस्पेंट करो अगर ऐसा कोई हैदराबाद में होता ना तो डंडे से मारता उसे इसलिए वह तुम्हारे जैसे लड़कों के लिए राद बर दर्मादा खोल के सोता है सामने दुश्फान एक गोली एक mále मतलब हमारी क्रटा होता ही इस भाई एक बात बता तुम क्नुराइच में पढ़ाय करने के लिए हो यह यह यहां-किरने क्लिए अरे बताओ ना भाई लगता है माने का नहीं अ नला सीनू की देख रेक में एक बार महीने में फाइट होती है वो कॉलेज के केंटिंग का होनर है वो कॉलेज के पीछे के गोदाम में पैसा लेके तेलओ और तमिल गुरूप में फाइट करवाता है जीतने वाला महीना पर शेर की तरह रहता है और हारने वाला मिल्ली की तरह है एई अभे तुम लों के बारी आज महीने के पहला दिन है ना आज फाइट होगी अरे तो फिर वही चलो ना भाई पता था हाँ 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 कॉलेज में ज्यादा दिन तुम टिकने वाले नहीं लगते हो यह लो मेरा कार्ड जरूरत बढ़े तो मुझे याद करना हाँ इंचरे वाल बेढ़े तो में लुटीन के प्रों के दूश्माने में लुटीन के जिए क्यारे बलकेशा है अरे विटली खाया, उनका सांबर नहीं खा सकते हम लोग, उनका कपड़ा धोना पड़ता है हम लोगों को, तो ए से बार खायगा तो कैसे चलेगा? जा भार उनको, भार, हार, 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 խार! इस अड़ी कहीं का ये काविसे नहीं होने वाला है इस महीने भी तिल्गु वालों का ही सर उठा रहेगा है यह लूंगी रख ले अपने पास कि अगली पार किसी दंग के बंदे को भीचना अरे यह तो पूरा ललू नहीं गया किया चाहिए कोग्या कोल्टिंग गेमें पार्टिसिपेट करना है पांसो रुपय लगेंगे यह लो बैट जो सब बैट जो एक नया बखरा आया है लगता है यह तमिल वाला है जमके दुराही कर शहर है कि दिखने में तो अच्छा लग रहा है इसे पिछ पर पहली बारा है उनका की नहीं पता में हा लेकिन चार मुख्य खांक वह पर चलब जाओंगा आचाओ वज एक चुझा वा जा ठाड ओया मारू अ कम आई चालो आई मारू कुछा यहाँ वो मारेगा तो एंजोई करूँ या मैं मारोगा तो एंजोई करूँ और गोई अरे गोई अरे गोई अरे गोई उदर कोई मार रहा है इसलिए तो इधर आगया मैं अरे उनके लोगों को मार रहा है अबे क्या बख रहा है तू सारे सवाल यही पुझेगा तो वो चला जाएगा चल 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 अरे बुरू पर वो है कौन है इससे क्या अपने अपोजीशन वाजे को मार रहा है बतलब अपना ही है यहां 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 कर दो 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 अच्छा यह बात है तो फिर तुम यहां क्यों हो प्रिंस्पल के कभी में चाहिए शहर से आये हो लोग गाउं से शहर जाते हैं और तुम शहर से यहां पढ़ने आये हो मेरा भी यही प्रॉब्लम है सर शहर में कुछ होता नहीं है सर वहाँ तो कोई साथ भी नहीं देता है लेकिन यहां पर मैं साथ मिल जूलकर पढ़तो लूँगा बहुत मज़ा आएगा सर पढ़ने में तो पहले तुम होस्टल जॉइन कर लो जरा इस लड़के पर औब्जर्वेशन रखाए ब्रो यही अपना होस्टल यहां पढ़ने वादे सभी बड़े-बड़े आदमी बन गया ऐसा प्रिंस्पल साब कहना है लेकर उनकी बात पर ध्यान मत देना यहां तुम्हारे रूम में रहेगा तुम्हें खाने पीड़े के सिवा कुछ सुछता है क्या रहने के लिए सिर्व रूम नहीं देल भी होना चाहिए जो मेरे रूम में आजा यह नीचे रहेगा और आप उपर रहोगे और हमसे टकराने माला सीधा उपर जाएगा उस लड़की के बारे में पता चल गया है वह कॉलेज में नया जॉइन हुआ है गलती से वह बगल में चला गया था मगर होश्यारी से बचकर निकल गया यह बात हमें पता चली है ठीक ह तुम लोग जाओ खेटी किसके करें उन लोगों ने क्या किया चने की खेटी की हम किसी से भी कम नहीं रहेंगे हम भी चने की खेटी करेंगे इतने लोगों को उसने भगाया है इसका मतलब उस पर अच्छी तरह नज़र रखना पड़ेगा good evening sir good evening I will study sir good boy क्या ब्रो यह हॉस्टल इतना silent क्यों है यहां कोई मारता काटता नहीं है रूम और बात्रूम को छोड़ कर हर जगा सी सी कैमरा फेक्स है इसलिए जो भी करते हैं ना एदर उदर ही करते हैं एक मेना वेट करना पड़ेगा पता नहीं मेरे बाप ने मुझे कहां फसा दिया अरे गुरू यह कहां कहां है पूछा ना ब्रो तुम्हारा फैबरिट हीरो कौन है रजनीकान ब्रो रोबाट दस बार देखिए मैंने अब उसका फैबरिट हीरो तो रजनीकान है तेरी तो अब भी तुझे डाउट हो रहा है क्या अरे गुरू का यह हिंदी बहुत अच्छे से बोल लेता है यह तेलगों है यह तामिल है पूछो पूछो ना ब्रो आप तो हिंदी यह तम फटा-फट बोलते हो बाई मुझे फोर लेंगवेजे साती है ब्रो तुरह इधर आतो अरे तुरुक यार इतने दिनों से उनके साथ फटिंग में हार कर सर जुकाकर जी रहते हैं हम लोग वो गालियां देते रहते थे और हम लोग चुप-चुप सुनते रहते थे अरे इतना ही नहीं इस कॉलेज में हम लड़कियों का पैर ही देख सकते ते चेहरा देखनी की इजाज़त ही नहीं थी आप तेरी वज़े से पहली बार हमें सर उठा कर देखने का मौका मिला है कल से दिखाएंगे हम अपना जल्वा खेल शुरू हो गया है इसे देख हां ये तो सही है ना ब्रो में अभी आता हूँ है कॉलेज के अंदर पहली बार कॉलर उठाकर जीने का मौका मिला है टेल गुता मिल में फर्क मत समझना लड़की होनी चाहिए अट्टा कि अधर जूनियर और सीनियर से है रोजी तु मेरे साथ फ्रेंड्शिप करें क्या है कॉलेज में इतनी सारी लड़किया है फिर दुझे मुझसे क्यों फ्रेंड्शिप करनें तेरे से खुब सुरत है मुझे क्यों चुनेंगी इडियाट कहीं का प्रिंसपल तो नहीं अधर आप शुझे हम लोग शादी कर लें क्या ए तू थर्ड यहर में है और फोर्थ यहर में तो नेक्स यहर कर लेते हैं मैं भी नेक्स यहर फोर्थ में आ जाओंगा किस थे चिप का दिया तो जी तालिया बजा रही थे अच्छा गलती से मेरा चैरा बीच में आगे अब बढ़ यहां हाँ इस इस कितना पॉसंटे जाया पॉसंट पर संट पर संट बता ना बताओना बाकलोग कितना है थ्री तुम्हारा जूट बोल रहा है मगर उंगलियां सही बता रही है कौन सी क्लास में हो थर्ड एर सी असी ओहो मेरी क्लास में सुलिबस कहां तक पहुंच गया पता भी है पोशन कितना पढ़ाया गया है पता है क्लास कौन सी है यह पता है कौन से फ्लोर पर है यह भी पता है तो पता क्या है बस दड़की को हाई बोलना आता है क्लास में जाओ क्या हुआ तुम लोग तो ऐसे खड़े हो गए जैसे बिखारी रजगुला देखकर फॉरण खड़ा हो जाता है बैट जाओ क्या बात है बेटी इतने खड़ी हो गई तुम चार सब्जक्ट में जस्ट पास हुई हो और तो ब्लैक लिस्ट में तुम्हारा नाम सबसे उपर है हौड डेर यू सब्सक्राइब ने तुम हाक आइड कांसे बतादिया लेकिन तुम्हारा रिजट बताऊंगा तो मेरे हाथ पैर कम पढ़ेंगे अरो प्रेंगलिश कमाल यार कितना विटब देती हो तुम तो प्राइब से अग्या बस में अ आया हूं यह वेरी वेरी वर्स जोक पूरी क्लास सालेंट है और तुम जोर-जोर से सहले जा रहा है और तो तेरी परसेंटेज कितनी बनी थी 91% 91% इंटर्नल टेस्ट में या सेमेस्टर टेस्ट में क्या बेकार के जोग में बार बार हसता जा रहा है मुझ बन रखना अपना एक बार फिर से सवरे सर देख बेटा मुझे तेरी काबिलेत पे शक हो रहा है मैं तुझे एक सिंपल सा सवाल पूछूँगा बस उसका जवाब देदेना ठीक है सर सी एस ए का क्या मतलब है उसकी फुल फॉर्म बताओ कंप्यूटर स्कैनर क्या गलत बोल दिया एजुकेशन हाँ एजुकेशन सर बेचारा नाया आया है ना इन लोगों के साथ कैसे मिल जूल कर रहेगा मैं तो यही सोच के परिशान हो रहा हूं ग्रेट सिंक्रोनाइजेशन तुम लोग दूद और पानी की तरह मिल कर रहो उसी में तुम्हें खुशी मिलती है न तौई करो सर हमारी क्लास नहीं लोगे दस के आगे एक शुने लगाओगे तो क्या होगा दस अब गधे 100 भी तो होता है सर मैंने हिसाब नहीं किया तो इतने समझदार लोगों को मैं कैसे पढ़ा सकता हूं बता अभी कौन बनेगा करोड़ पती खेल रहोता ना तो फटा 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 जवाब दे देता मैंने मेरी बेटी के स्कूल का सवाल पूछा तू इसका भी जवाब नहीं दे सकता तुमारा लेवल कितना नीचे जा चुका है ना लाएक हो तुम सब कार्थिगा तेरे पीछे पीछे आस्टेल तक आ गया तुम टॉपरों सोचका बात करने में टेंचन हो रही थी लेकिन अब तो सब कुछ पता चल गया है ना तो हम फ्रीली बात कर सकते हैं ना क्या बात करनी है हम दोनों में बहुत सारी बातें सिमिलर है तुम्हें जगणा पसंद है मुझे भी जगड़ा पसंद है कि तुम्हें पढ़ाही में इंट्रेस्ट नहीं मुझे इंट्रेस्ट नहीं है अफकोर्स थोड़ा ठीक ठाक मैं हूँ चला हुँ इसलिए कहते हैं सही इंसान का हाथ पकड़के चलना चाहिए झाला हुँ झाला हुँ झाला है माँ क्या रे कैसा है बेटा जखम पे मरहम लगा रहा है ना इस बार चोट शरीर पर नहीं दिल पर लगी है माँ क्या हुआ बेटा यहां पर एक लड़की को देखा मा तेरी तरह ही महालक्ष्मी देवी का रूप है लेकिन अंदर से वह पूरी फुलन देवी है माँ उस लड भगमा ने उसे कॉक्टेल बनाया है मा सुनते हो हमारे बेटे को कोई लड़की पसंद आगी है आधतें बिल्कुल बुरी है लेकिन तारीफ करने की कोशचच कर रहा है इसके दिमाग को पूरी तरह डाइवर्ट करने के लिए हमारे डाकू को वालमिकी में तबदील करने का यही तरीका है लड़की को बोल दिया तुमने कैसे बोलो समझ में नहीं आ रहा है एक अच्छी से लव स्टोरी फिल्म देखो एक लव स्टोरी किताब पढ़ो और एक अच्छी से फिलिंग पेपर पर लिख डालो उस लेटर को पढ़ने के बाद लड़की को लगना क्लास में तो मुझे क्यों देख रहे थे मैं तुम्हारी तरफ क्यों देखने लगा मैंने देखा कि तुमने मेरी तरफ क्यों देखा मुझे क्यों देख रहे हो यह देखने के लिए तुम देख रही थी ना यह देखने के लिए बात पल्टो मता अरे गुरू उतर देखो अबे हम इंगलीश फिल्म देखते हैं तो अग्रीज हो गया क्या अरो कुरू देखो तो वह तेलगु किताब पढ़ रहा है मैं मैद पढ़ रहा हूँ तो मैद वाला हो गया क्या इसकी आलब कैसी हो गई हर बात पर शक करता है पीने का अलागी मज़ा है उसने देख तेलकु में लिखा है इसे देलकु नहीं आती है इसलिए लिख करके काट रहा है हौँ पक्का वह तमिलवाला ही है छीर्श चिर्श चियर्श सुना है शेहर की लड़कियां सरफ यहां तक कपड़े पहनती है हाँ यार यहां की लड़कियां भी अपडेट का हुई है हम लोग यहां तर पहने ना तो भी लड़के देखेंगे कितने लोग लिखेंगे लेटर कोलीज में क्या मैं अंकेली हूं हां इसको भी लिख सकते हैं इस बार किस ने लिखा है कोई हरी है सोचा था मुझे तो लगाए था कि इसके पास से लेटर ज़रूर आएगा पर दो दिन लेट हो गया चल पर हाई तुम बहुत क्यूट हो बहुत स्मार्ट हो बहुत इंटेलिजेंट हो बहुत डेरिंग बाज ऐसा तुम मुझे कहोगी रहने देते हैं यह लेटर नहीं पड़ते हैं तुम लोगों को मैं कितना टॉचर करूंगी हां जाने देना बहुत इंट्रेस्टिंग लग रहा है तुम कंटिन्यू कर तुम बहुत खुबसूरत हो तुम समझदार हो तुम्हें देखकर दस लड़के गिर जाएंगे अगर कि उसे ने कहा तो विश्वास मत करना क्योंकि फूल एप्रिल फर्स्ट को बनाया जाता है लेकिन तुम पूरे साल करती हो असल में तुम्हारा प्लस पॉइंट है कलर वो गधे को भी होता है आखे अगर अच्छी है तो जश्मा क्यों चेहरा अगर तुम खुबसूरत हो तो सब कुछ है तो प्यार करें तो उसे स्वार्थ कहते हैं इसलिए मैंने तुम्हें सेलेक्ट किया है तुम्हारे जवाब का वेट करूंगा कि तुम भी मुझसे प्यार करती हो तुम्हारा राक्षस तुम्हारा आशिक तुम्हारा आशिक तुम्हारा आशिक तुम्हारा होगा है रुक ना वो लोग भूखे शेर की तरह सौ लोग है और हम नाजुक सिर्फ पांच लड़किया है क्यों से पंगा ले रही है तू चलना या से चलना क्यों से चल्दी आओ यहां सीची टीवी कैमरा लगा है सीची टीवी होने से कुछ नहीं होता प्रिंसिपल के कमरे में फ्यूज अचाहिए यह कब निकाला यह बताना सरुरी नहीं है चलो कितने दिनों के बात हुई है लोग किसमत से धन दौलत लेकर आते हैं और यह क्या अंडवै लेकर आया है जी हाँ पापा आप चिंतामस की जिम्हें पढ़ाई कर ध्यान दे रहा हूं यह क्या है इसलिए इनके माबाप ने इन यह यहां भेज दिया है जिससे छिपाना चाहिए था उसे मुझ पर डालकर सो रहा है यह बेवकूफ इसका रूम नमर क्या है फाट जिरो एट चल्ड रूम पंच कर लाइट ओन कर अच्छे क्या रहे राची सुबह तो आई थी रात को किसी और को बेजना प्यार ब्यार करेंगे यह क्या क्या रहा है मैं सुबह यह आई थी और अब दूसरी को पेज़ने के लिए इसकी नजर में मैं कोई ब्रोकर हूं क्या इसको तो मैं अभी सबख सिखाती हूं अरे मैंने सुचा रिस्पॉंस आई का लेकिन तुम ही आगी इसका तुम क्या है वेट मैं क्या समझ रख है मेरे बारे में हाँ मैं स्पैक पेहनती हूँ मेरा रंग धी जैसा है मैं खुब्सुरत नहीं हूँ लेकर को गवर कदी की कोशिश कर रहे हैं लेकिन तुम मेरी ओरिजिनालिटी को बाहर मत निकालो समझे, बता मैं कितनी बार तरे सपने में आया हूँ, चल बता मुझे, अरे तु आय थी और मेरी लूंगी लेकर चले गई, अगले बाहर अगर तुमने मेरी तारीफ की न, तो जान से मार दूँगी, चलो, रेखा, साक्षात सरसोती देवी आ रही है, साथ में लक्षमी आती तो कितना अच्छा होता, अब तक आई क्यों नहीं, हाँ सर, एक्स्क्यूज मी, आप कल दिखाई नहीं दी, पती की साथ पिक्चर देखने गई थी, हाँ जी, तुम यहां क्या कर रहे हो, तुम्हानी सीट वाहा है, हाँ, तुम्हारी नकल गर गे पूरे युनियो सिटी में टॉपर बन जाओंगा न, बक्वास मत करो हाँ, जाके अपनी सीट पर बैठो, पना सर से कंप्लेन कर दूँगी, अरे, तुम अपनी सीट पर बैठो, अपने पेपर लिखो, और युनियो सिटी में टॉपर बन जाओंगा, समझी, सार, रुकचा, रुकचा, मैं जा रहा हूँ, जाओं, अरे, बापरे, टेक्स्ट बूक को पूरे दूपटे में जरॉक्स मार दिया है, मैनद करने की बाद की थी, यह महनत है तुम्हारी? प्लीज, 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 मैं तुम्हारे हाठ चोड़ती हूँ, अगर इस पर पास नहीं हुई ना, तो पापा बेल्ट से भारेंगे, इस पर मुझे पास होना ही है, प्लीज, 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 एक्जाम होने के बाद भाहर मिलना, एक हग करूँगा, मेरी चपल से कर देना, बता दूँ क्या, सर, मुझ ऐसे चीजों के आदत नहीं है, यार, तो इस तरह ड्रेस पर लिखना बचपन से आदत है क्या, अभी पेपर लिखो, बाद दे मिलना, कैदी नमबर 147 देखी ना, उसके बाद वो नर्सिम्मा रेडी की नई वाली मूवी आ रही है, वो भी सूपरेटी होगी, क्या मूवी बनाई है, एक्टम रियलिटी पे है, सर, वो जो पीछे बैठा है ना, सर, वो चीटिंग कर रहा है, अरे, इतनी बड़ी स्लिप लेकर आया है, चल लेकर आया, वहाँ तक तो ठीक है, लिखने के बज़ा हवा में क्या देख रहा है, यह आंसर है सर, यह आंसर किस क्वेस्टिन में लिखना है, पता नहीं चल रहा है सर, क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी, यह सारे चिट फिर से बनाने पड़ेंगे, जो भी बात करने हैं बोलो, मैं सुनकर चली जाओंगी, तुम्हारी पीट को देखके बोलू, बोलो, कार्थिका, वो, तुम्हें से देखती हो तो मैं डिस्टरब हो जाता हूँ, थोड़ा पलट जाओना प्लीज, पहले मेरी लाइफस्टाइल ऐसी नहीं थी कार्थिका, रोज एक फाइट, रोज एक केस, मेरे पापा कहते थे मेरे पैर जमीन पर नहीं रुखते थे, और तुम्हें देखने के बाद सच में मेरे ये पैर जमीन पर नहीं ये कार्थिका, तुम्हें सच में बहुत पसंद हो, अगर तुम हाँ कहोगी तो मेरी जिंदेगी बदल जाएगी, ने दिल में बहुत सारी फिलिंग्स है कर्ती का कर्ती कह कुलकु तुम नहीं तुम में यहीं है मैं हमे कॉभी बेटी बेटी खड़ी हो जा गिवार बीग हेंड्स कर चला गया अरे क्या सब्सक्राइए यार मुझे तो कुछ समझ मिलिया यार है कमालोग और अर्य मेरे सामने ही यह आक्टिंग नहीं मिली थी तो दुखी मिल गई हूं तो दुखी बात क्या है तब ना मुझे पड़ाई आती थी और नहीं तुम्हें लेकिन अब तो सब चेंज हो गया है तुम तक लास्ट आपर बन गई हो तो सुचा मैं ही साइड हट जाओं मतलब पहले ज साइलेंट होकर मेरी कॉंसेंट्रेशन बिगार के डिस्टर्ब कर रहे हो ऐसा क्यूं ठीक है क्या ठीक है मैं जब बोल रही हूं उसका जवाब दो मुझे डिस्टर्ब क्यूं कर रहे हो ठीक है और यह पॉगल हो गया है चलो जाओ पापा के साथ फ्रेंडली होना चाहती थी नहीं हो पाई मा के साथ ओपन होना चाहती थी नहीं रह पाई मैं खुद अपने आप में रहना चाहती थी नहीं रह पाई मैं दूसरों की तरह रह रही थी पर तुमने देखा कि वो मैं नहीं हूँ इसलिए डिस्टरब हो गई थी तुमने आइडेंटिफाइ किया कि असल में मैं क्या हूँ मेरे अंदर जो मदलाव आया वो तुम्हारी मज़ा से आया अब यह सब होने के बाद तुम सालेंट होकर जा रहे हो क्या कहा जरा फिर से कहना मैं मैं नहीं हूँ यह बात तुमने आइडेंटिफाइ की थी मेरे अंदर जो मदलाव आया वो तुम्हारी वज़ा से आया है और उसके बाद सालेंट होकर जा रहे हो तुम्हें मार्क्स के साथ बाते भी करना आ गया अगर हमारे बीच के डिस्टेंस को मिटाना है तो पापा को इंप्रेस करना होगा इंपॉसिबल हाँ तुम्हारे पापा नहीं मानेंगे यह इंपॉसिबल है कि इंफॉर्मेशन चाहिए मुझे कि इस्टॉल्मेंट भरना पेटिया मैं क्या कारती के डिटेल्स चाहिए अभी देता हूं वैसे डिटेल्स लेना इतना इसी नहीं है वह लड़की जो है वह बेटी है केशोंकार की वह तेल्गु वालों में सबसे बड़े हैं भाई डरा र के बोल रहा हूं पागल कहीं का भाईया मुझे भूल तो नहीं गए उसकी बेटी के प्यार में पड़ गया अभाईया काट दे दिया तो सुच आइडिया भी दे दो गया लेकिन उसके शेव बलू को कैसे इंप्रेस करूं वह तेरे बारे में सारी इंफोर्मेशन निकाल र थैंक्स मैंने कोई आडिया ने दिये भाई पर मुझे तो आ गया ना भाई गाउं का चरित्र हमारा चरित्र होना चाहिए अगर तुम दोनों में दुश्मनी है तो का एक दूसरे को मारोगे पर जिससे दुश्मनी नहीं उस पर हमला क्यों किया क्या बात कर रहे हैं सर पर हमला किया भाई उस दिन जो बच गया था वो यही है सर मैं हैदराबाद से यहां पढ़ने के लिए आया हूं जैसे मैं बस से उत्रा तो वह आपका आदमी है ना वह मुझे बोला कि यहां पर ब्रेकफास्ट बहुत अच्छा मिलता है और इडली सामबर खिलाने के लिए मुझे यहां पर ले आया और इडली सामबर का ओडर दे दिया लेकिन बाद में मैंने देखा कि वह वेराइटी वेराइटी के ऐसे से चाकुली कर आ गया था मार देते तो मेरी समाधी बन जाती सर मेरी फैमिली की रिस्पांसिबिलिटी कौन देखता है अरे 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 हमारा कुछ नहीं कर पा रहे है तो किसी बाहर से आई हुए आदमी पर अपनी ताकत दिखा रहे हैं एक बार आमने सामने आ जाब फिर पता चले हैं इसमें कितनी देखिये सर पंजी कोई कुछ भी बोल दे तो उसके लिए पंचायत यकना बहुत गलत बात है यहांने से पहले हमने इसकी शकल तक नहीं देखी थी और पंचायत का काम सिर्फ बातों से नहीं चलता सबूत चाहिए अब इस सफेद दढ़ी तेरी तो तुम लोगों ने इसको देखे बिना इसके साथ फोटो किछ वाली है यह फोटो क्या है रहे सेलफी बोला था इसलिए मैंने तो तुम पंचायत के सामने माफी मांगो एक बात कान खोल के सुन लो तुम्हारी जगे कोई और लीडर होगा माफ किजिए स्रपंची चलो रहे चलो परस्ट टाइम बिना कुछ भी खाए हमारा पेट भर गया एक बार जड़ा हमारे घर आओ खाने बार जरूर करेंगे जम करें कि क्या है तो मिस कार्थिका मिसेस बने के लिए तयार रहो हां तुम्हारे पापा मुझ पर फुल प्रेस हो गए है बोले फ्री होते खाने पर आजाना ऐसा क्या हमारे घर पर फंक्षन है तम कल ही आजाओ क्या बाद है कि अब कि अब कि अब ब्रो कहा जा रहा है बिर्यानी खाएगा कहा पर कि अब दर वादी तो कोई बात नहीं है अब बे तु मुझपर शक कर रहा है अब बैवकूफ क्या दिनी दिने काम कर रहा है अभीएंगल से शिकाइत करता हो टेरी क्या कर रही है पूरे घर में पानी कर दिया क्या है यह सब तो बच्चों के साथ बच्ची बन गई यह पकट जा कर वहां बान दे माँ जा पाथ बच्चे जा अ 새벽ा जसे है ही जा कर दे है हाँ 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 ओय क्या देख रहे हो हाँ बीटे एक थड़ी है चला हाँ चला जो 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 आप जो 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 यहां पर हो क्या रहाई यह अंकल के घर पर अंकल नहीं रहेंगे तो और रहेंगा यह तो तमील लोग है ना हम लोग भी तमील है ना किस ने बोला मैं तमील वाला हूं मैं तो तेल गूं हूं उनकल नहीं तो नहीं दुखा था कि रजणी कान न का फैन रजणी कान न के व्या具 रजणी कान तो सब्साइब कर सकता हूं अब शकल पर लिखा होता है क्या अब तुम्याद कर थोख लपट करने हैं अब अगर यह वात उनको पता चल गए तो काटके फेक देंगा हमें अब क्या कर रहा है मैंने एम कार्थिका को बोला तुम एल कार्थिका हो बैठ जाओ के शोंकार की बेटी वो तेलबू वालों में सबसे बड़े हैं पर उसकी बेटी का नाम भी कार्थिका है फंस गया यार एसकेप भाई वो आगया पीदा जी के जनम दिन पे वो बकरे की नहीं इंसान की बली मांग रहे है इसका तो सर काड़ दूंगा काट डालो अढ़ है बालो अँख अँख हेलो हाँ बिटा कैसे हो कहा हो लाइफ में फॉर्स टाइम पाप घर की याद आ रही है उसे घर की याद आ रही है बहुत बदल गया है अब तो सारे बच्चों और और अरतों को अंदर लेके जाओ कि अँख को बेटा हमारा दुशमन होने के बाबजू दिये यहांपर क्यों आया है यह जानना बहुत जरूरी है कि आया नहीं अंकल उसे यहांपर मैं लेकर क्या आया हूँ मैं तमिल हूँ अंकल, तमिल हूँ मैं, मैं तमिल हूँ भाई, बैठा तेरे से जाधा होश यार हूँ मैं, तु मुझे भसाना चाहता था ना, तुझे मैंने भसा दिया, I'm safe, भाईया, तमिल है तो क्या हुआ, इसने हमारे घर में करतम रखते ही मुझे ताने दिये थे, आग उपर आये तो करण लगेगा, पानी में डालूं क्या, अबे गदो, दिखाई नहीं देता तुम लोगो को, तीछे अर्जा, परना जटका लगेगा, अरे बापरे इमोशनल में इनको ये भी नहीं पता चला कि करण चला गया है अब क्या करूं तुम लोग अपने हथियार नीचे डाल दो हम लोग चले जाएंगे फैक दो रे हथियार जल्दी फैको है दादा की है दाधा तो नहीं है न क्या सोच रहा है उनकी जान जाने और हमारी जान नहीं डाल दे अब जुरा ठेर जाओ यह बात करा तेरे पास हिंबत नहीं है तो मुझे ते बहगैं दालता हूं सब को षिला दूंगा बाइक की चावी दे यह ले तो गाड़ी स्टार्ट कर यह कहां डालना है डालते रहे मैं तो चला अब बोलो ब्वाइस वाट टू डू एंड वाट नाट टू डू डालू मैं डाल दू इधर डालू इधर डालू जैसे ही टीवी चालो किया बिजली चली गई माई तू ने तू दू का दिया अबे तो फिर से आगिया अब तू फिर से आगया जो कि अब जाओंगा वो लग मुझे माड डालेंगे मैं अपने दादा की इचा के से पूरी गुरूगा उनके सपने सपने रह जाएंगे अब तेरी वज़े से मुझे जिसको इंप्रेस करना था उसी से पंगा ले लिया मैंने कार्ति का बोले तो कॉन से कार्ति का पूछना पैसे लेते से मैं इंट्रेस्ट अपने यह गधा कहीं का अरे भाई तुम तेलगु वाले हो ना इसलिए मैंने तेलगु वाला समझ के उस तेलगु वाले की सारी डीटेल्स आपको दे दी थी भाई तुझे पैजे से पता था कि यह पता है कैसे मैंने कौन सा गाउं पूछ चूण ना यार उस वारे में क्या सोच अरे ऐसे कैसे छोड़ दे आजादी 15 अगस्त को मिली थी तो क्या हम हर 15 अगस्त को याद नहीं करते हैं क्या तुझे आपकर तुम मैं बंद गया गाउं में तो वह मार डालेंगे और यहां पर स्टुडेंट्स मार डालेंगे और मानी यह हमारा ही बंदा है तुम लोग ने कैसे पता लगाया वह क्या है ना कि विकेंड में भी दारू पी रहा है ना इसलिए यहां क्यों आयों तुम एए तुछ्य मैंने देखा ये दिलगू वाले से बात कर रहा था कोपचे में लेकिए इसको अच्छे से धोड़ाला मैंने बात करा तो दोड़ाला और रूम में रखेगा तो नहीं पता होगा तो रहेंगे पता होगा तो यह रखेंगे अरे कैसे भी छुपागे रखोगे ना हम उसे सूंग लेंगे अरे तो ठीक है कि मैं था अगर गुरु भाई होता ना तो उसे गढ़े बैठा के पूरे गाउं में घुमाता समझा थोड़ा शांत मेरे सामने बात करेगा तो चलेगा मगर तेरे सामने बात किया तो चलेगा गुरु मुझे माफ कर दो मैं कभी तेलगु वालों से बात नहीं करूंगा मैं कसम गाता हूं मुझे माफ कर दो इसकी जिंदा मत कर हम इसे देख लेंगे चल बैचारा सूसू उस ने नहीं तूने किया है वो मेरे गांव आया पकड़ नहीं पाए मेरे करीब आया समझ नहीं पाए मेरे घर आया कुछ नहीं कर पाए फिर तुम लोगों को पालने का क्या फाइदा अपने गुसे को शांत करो आज के बाद वह जो भी करेगा मुझे पता चल जाएगा क्या कल करेंट गया तो पता नहीं चल पाया वह जो करेगा वह पता चलेगा पंचायत रखेंगे तुझी सथ चली जाएगी और अगर ऐसे ही छोड़ दिया तो मन को शांती नहीं मिलेगी आज से पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था कुछ तो करना पड़ेगा जाओ तुम लोग कॉलेज का लड़का बोल रहा है तेरी बेटी को नहीं पता है क्या हमारे गाओं में जो कदम रखने के लिए ड़ते हैं वो घर पर आ गया इतनी हिमत किस ने दी उसे अचीब से कपड़े बालों को कलर और इंगलीश में बातें करती है वहापरे क्या ये हमारे घर की बहुबीटियों की लक्षण है और पढ़ाई में कौन सी अच्छी है हमारा मुर्गा जितने अंडे नहीं देता उससे ज्यादा तो तेरी बेटी लेकर आती है घर में अगर इंजिनियर बन भी गई तो उससे क्या होगा मुथू किसी के साथ अगर इंगलीश पिच्छर देखने चली गई तो देखने वाले तेरे मूँपर थू थू करेंगे हाँ कार्थिका कार्थिका पापा जो लड़का कल आया था वो तुम्हारे कॉलिज में पढ़ता है जी पापा क्यों आया था इस पुठी नहीं फसाया है बंदर गई की जवाब दो आप मुझे शक करें हैं पापा अब हमारे घर में फक्षन है तो लागों लोग आएंगे ना अब वो भी आ गया इसमें मैं क्या कर सकती हूं औरे पापरी इसने तो फिर से ड्रामा शुरू कर दिया अगर ऐसे ठाना तो मैं कॉलिज नहीं जाओंगी ठीक है कॉलेच छोड़के घर बैठो अब और को मुझे पढ़ना है आप ही ने का पढ़ो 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 जबंदस्ती मुझे होस्टल में डाल दिया ठीक है माना कि आपका गाउं में नाम बढ़ा है लेकिन मैं सिसली के आप गर्स से बोल सको कि मेरी बेटी दोसा है वह फोन नहीं करेंगे अहां वहां देख प्रिंस्पल साहब मैं वीरा मुथ्फु बोल रहा हूं मेरी बेटी की पढ़ाई कैसी चल रही है स्पीकर पर डाल कि शीज वेरी बैड स्टुडेंट मैंने क्या कहा था अगर किसी ने ऐसा बोला तो उसे एक घंटे उठक बैठक करना पड़ेगा शीज ब्रिलियंट स्टुडेंट इस बार की एक्जाम में शीज टॉपर यह है मेरी बेटी कल से तु कॉलेज जा बेटा ठीक है किसमत मेरी चल आज बिलकुल मजा नहीं आ रहा पढ़ाई में नहीं लग रहा मेरा सच क्या रहा हूं मैं फ्रेंट्शिप तो तुम्हारी है साथ में आते हो साथ में जाते हो भाई तुझे एक कहानी सुनाता हूँ तुझे क्या समझ में आया बताना एक साप ने एक पावर से दोस्ती कर ली दोनों जो है एक साथ रहते थे एक दिन पावर चला गया तो पता चला कि ये तो सिर्फ साप है अब साप के अंदर जहर नहीं था वो क्या है कि साप के अंदर से उसका पावर चला गया था लोगों को पता चलेगा तो साप को मार देंगे ना साप की तरह पावर फुदू तुम हो भाई कुछ सोचो ना हमारे बारे में अपने पितादी से बोलना अगले साल की फिस तैयार रखें सेफटी के लिए बैल कहीं का ए फोन लगाता हूं जौब नहीं देती मैसेज का रिप्लाइब भी नहीं क्या हुआ है बोलो ना जवाब दो जब तक बात नहीं करोगी हाथ नहीं छोड़ोंगा हमारा मेल नहीं हो सकता तुमने क्यों नहीं बताए कि तुम तमीलों यह मुझे बताया अगर जात्मत का टेंशन था तो पहली पूछना चाहिए था यहां कौन तेलगू कौन तमील कैसे पता कि अब तुम्हारे बाप को छोड़ कर अब तुम्हारे बाप को इंपरेश करना चाहूंगा तो हो नहीं सकता तुम्हें बिना मैंने तुम्हें चाहा यही मेरी सब से बड़ी गलती थी वरक आउट नहीं होगा भूल जाओ मुझे ऑ हो मैं ते praw वाला हुं यहां कर चाहत counting ह तुम नहीं जानते ही इतना सा नहीं है एक तेलगु घर आ गया था तो तुमने देखा ना क्या हो गया था अब अगर हम दोनों को मिलना है तो पहले हमें दोनों गाओं को मिलाना होगा और यह तो इस जनम में होने से रहा कि अधिया तो ने तेलगु अले को रूम में क्यों रखा है मेरी कोई गलती नहीं है मैंने कुछ नहीं किया मैं ही हूं तुझे जगाने के लिए किया क्यों मेरी सिद्दिगी के साथ खेल रहा है तुभाई सुख नहीं है संतोस नहीं है कम से कम सोने तो दे ठीक से लाइफ को नींद लेकर खराब नहीं करना चाहिए मरने के बाद तो वैसे हमेशे के लिए सो जाएंगे लगता है कहा पर क्या यार बिल्यानी के नाम पर हमेशा हदाल करने के लिए सोचता है इन्हें पता चलिया कि मैं तब ही दो काट डालेंगे अरे इसलिए तो ये टी-शट पेना आया है तुझे बेटा तुम्हारे आने से घर में रोश्णी आ गई आजाओ ये कौन मेरा फ्रेंड है इंकल भाई मुझे तो ये उस पार्टी का लगता है टी-शट नहीं देख रहें किसकी तस्वीर चपी है आँखे चली जाएंगे शक करने से आजाओ आजाओ ऐसा लगता है जैसे मैं अपने आपको देख रहा हूँ अच्छा खाना बिल्कुल गरम है शर्माना मत पेड भर के खाना बेटी कार्टिका अरे बेटा तेरा क्लासमेट आया है आना केशव अंक्यल अगर आप बुरा नाम आने तो एक बात पूछू आपने अपनी बेटी का नाम कार्टिका ही क्यों रखा उस वीरा मुथ्थू ने अपनी बेटी का नाम कार्टिका रखा इसलिए क्या सिर्फ उसी की बेटी सोभाग्यवती है मेरी नहीं सिर्फ ये नाम वह हई नहीं रख सकता है इस से लिए दिखा दिया कि कार्थिका नाम सेनकर अन्य और में यह दूअट की जो कमी है जो मेरे दूश्मनों को मार भगा है मैं असा दामात तुम में देख रहा हूं क्या तुम मेरी कार्थिका से शादि करो सर मैं विरामुत्तु की बेटी से प्यार करता हूँ मैं यहाँ तुझे अपना दामाद बनाना चाहता हूँ और तो दुश्मन की बेटी से प्यार करने की बात कर रहा है आपके बेटी से शादी करके क्या मिलेगा? आपकी बेटी को पती और आपको दामाद मिलेगा बस वही अगर मैं उसकी बेटी से शादी करूँगा करेगा तो अगर करूँगा तो उस घर का दामाद बनूँगा मतलब वो क्या तेरे पाउं दोएगा यानि वो हमारे सामने सिर जुकाएगा यह हुई न बात इसे प्लान कहते हैं एक्सक्यूज में यह बता वो लड़की तुससे प्यार करती है क्या जान दे देगी सर हमारी शादी के लिए आपकी हेल्प चाहिए बेटे अब तु इस विशे को छोड़ दे तेरी शादी पूरे गाउंवालों को पता चलेगी वीरा मुथ्धू तेरे अलावा किसी को दामाद नहीं बना पाएगा तेरी शादी में धूम धाम से करूँगा जबान दे रहा हूँ वो लड़की तेरी ही होगी जा लो शाल नहीं किंड यह मुद्ख पाह, वो लो जैङो लुबच जु आए लुबच आए मुद्ख था वो भूप कोई काटने वाला नहीं था औरतों का सहारा लेके घर में कदम रखा यह क्या हो रहा है सर मैंने क्या बोला था वीरा मुथ्थू तेरे अलावा किसी को दामाद नहीं बना पाएगा तेरी शादी मैं धूम धाम से करूंगा इतना सब कुछ होने के बाद उस लड़की से शादी कोन करेगा उसके सामने कोई आप्शन ही नहीं होगा तो यह उसका दामाद है यह फिक्स हो चुका है लेकिन सर यह सब करना तो गलत है अभी जो मैं कर रहा हूं वह सब तुम्हारी भलाई के लिए अब यहां पर सिर्फ यह देखना है कि सर्पन्जी क्या बोलते हैं इन्हें फैसला सुनाना ही पड़ेगा सुनो जो हो गया सु हो गया कहकर बात को खतम करोगे ऐसा नहीं चल सकता क्यों केशव क्या किया तुम ने ये एक लड़की की इज़त को सरे आम उच जाएगा जल्दी मुथू से माफी मांग सर्पन्जी क्या हुआ मेरे खिलाफ बात करेगा तू तुझे जिस चायदाद पर घमन है ना उसे खरीद कर मैं तुझे इस गाउं से निकाला दे सकता हूं या तो माफी मांग या ये गाउं छोड़कर जा मुझे माफ कर दो मुथ देख बेटा तुझ गाउं में बाहर से आया है गाउं में लपड़ा क्यों कर रहा है कॉलेज में डिग्री लेने आया है ना तो वही कामकार जान पर मत खेट आज के बाद गाउं के किसी मसले में टांगड़ाई तो पंचायत बीच में नहीं आएगी सुन रहें मुथ्धु निप्टा देना सर पंची अगर बेज़ती हुई तो शम्शान बना दूंगा एक हपते के अंदर अपनी बेटी की शादी तैकर गर उसकी शादी आज को पंचायत नहीं पंचनामा होगा ए चलो रहे चलती हुँ टेकेल बाई बाई गर्ल्स बाई रीजिनल फिलिंग्स पर अधारी था ये कॉलेज और तुमने इसका मीनिंग ही बदल दिया इस गाउं के जगणों का असर मेरे कॉलेज पर ना पढ़ने पाए मैंने हमेशा यहीं चाहा है और ऐसे में मेरे कॉलेज के स्टुडेंट की वज़े से इस गाउं में जगणा हुआ जो लोग मेरे कॉलेज की तरफ आंक उठाकर देखते नहीं थे वो मेरी तरफ उंगले उठाकर अपनी बेटी को लेकर गए यवार ब्लैक माक इन माइक करियर आपको जो दुनिया नजर आती है वो नहीं है सर आप जैसा सूच रहे हो वैसा यहाँ पर कुछ करेक्ट नहीं है हर कोई यहाँ पर बस नाटक कर रहा है सीसी कैमेरे के सामने अलग और आपके सामने अलग कॉलेज में फ्रेंड्स हैं इसका मतलब यह नहीं है कि सब लोग मिल चुके हैं रीजनल फिलिंग्स उनके खून में है इसलिए तमिल वाले समझ कर तेलगू वाले नफरत करने लगे और जैसे उनको पता चला कि मैं तेलगू आला हूं तो तमिल वाले नफरत करते हैं गाउं में जगडा करने की ज़रूरत नहीं है सर यहीं पर एक दूसरे की जान के दुश्मन है वाट कमीनों ने हमारे साथ दोका किया छोड़ेंगे नहीं उन्हें चलो तेलगू आले के लिए तेरा क्या ओपिनियन है बहुत अच्छे लोग है उन्होंने ही बाहु बली बनाई थी ना अच्छा तो इसलिए खटपा की दरा पीट पीछे वार किया तोने हां कौन सी पीट की बात कर रहे हो भाई क्या अपसमें लडाई कर रहे हो तुम्हें पीटने के लिए आज हम लोग आए हैं चलो रहे हां तो आज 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 रुक क्यों गए मारू ना यहां तो कैमरा भी नहीं लगा है ओहो मैं समझ गया तुम लोग यहां इसलिए मार पीट करते हो कि मुझे पता न चलने पाए मेरे सामने बहुत डिसिप्लिंड नजर आते हो तुम लोग कॉलिज की फीस्ट नहीं भर सकते स्कॉलर्शिप देता हूँ मैं एक्जाम फीस्ट तुम लोग इस तरह जगणने से क्या फाइदा होगा तुम्हें अच्छे मार्क्स मिलेंगे अच्छी नोकरी मिलेगी यह तुम्हारा फीचर ब्राइट होगा कोई फाइदा हो तो मैं तुम्हारे साथ लड़ने के लिए तयार हूँ राज ये भले अलग है लेकिन देश तो एक है ये बॉर्डर को लेकर जगणे क्यूं कर रहे हो भूल जाते हो कि हम समी भारतवासी मैं नेक्स्ट जनरेशन तयार कर रहा हूँ और इस जनरेशन में मैं स्टेट की फिलिंग को जड़ से खत्म करना चाहता हूँ लेकिन तुम लोगों ने मेरे विश्वास को तोड़ दिया तुम लोगों को ना सुधार पाना मेरी अपनी गलती है इसलिए मैं इस कॉलेज से अपने आपको रस्चिकेट कर रहा हूँ गुडबाई आपको नहीं बोलना चाहिए सर मुझे बोलना चाहिए दरसल पैसो के लिए मैं बहुत नीचे गिर गया था इनकी भी इस दूरी नहीं पैदा करना चाहता था सर मैंने जो गलती की है उसके लिए आप कॉलेज छोड़कर चले जाएंगे तो कॉलेज की नीव हिल जाएगी सर यह पाप मुझे पर मत चड़ाइए सर हमसे बहुत सारी गलतियां हुई है सर आज हमें बहुत अफसोस हो रहा है हम सच में शर्मिंदा हैं सर आप जैसा चाहते हम वैसा स्टुएंट बनकर दिखाएंगे सर हमें एक मौका दीजिए सर हमारा यकीन कीजिए अब हम आपस में नहीं लड़ेंगे अपसे हम दोस्त की तरह रहेंगे सर कि आम सॉरी भाई बले अंजाने में तुमसे गलती हुई लेकिन अच्छा ही हुआ यही बदलाव मैं पूरे गाउं में चाहता हूं और इस कोशिश में जब भी तुम्हें मेरी जरुवत पड़े तो तुम मेरे पास आ सकते हो सर वीरा मुथ्थु जी का गर यही है अच्छा पापा आफ्टर ड्राइवर जहां हम बोलेंगे वहां वो गाड़ी रोकेगा उसके बोलें सब नहीं उतरेंगे शोसम एटिट्यूड अरे बेटा जाने दिना अरी देरी हो रही है ममी पेटा बिल्कुल सही कह रहा है अक्रबकड खेलना पड़ेगा बाद में खेल लेंगे जब मैंने कहा कि अभी मतलब किया भी कार को चलाते रहो जब बेटा बोलेगा तब ही रोकना अलगी डैडी काड़ी यही पर रोको पापा यह वीरा मुत्तु का घर है ना एक बार देखा था बेटा क्या याददाश था देरी यह सब आपकी देन है मम्मी काफी तो बड़ी अच्छी बनाईए भाई साहब मेरे बेटे का नाइजीरिया में नर्सरी का बिजनिस है हाँ है कि एक खेती की बाते लगा रखिए लड़की को दिखाई है ना जल्दी पान के खुश्बू लो पत्जे को छोड़ लड़की आए यह देख यह लड़की तो एकदम मोम की गुड़िया है कुछ भी मत बोला करो मेरे सामने आपकी नहीं मेरी फिलिंग्स इंपोर्टेंट है इनके साथ टू मिनेट्स प्राइवेट बात करना चाहता हूं विदाउट यू परमिशन है आज कल तो यह सब कॉमन बात है ना हम सब लोग इने छोड़कर पाहाल चलते हैं ना हलो पूरे गाउं में पूस्टर का क्या लफड़ा है क्या आपने किसी से लफ़ किया है आप मुझसे क्या सकती है यू कें ट्रस्ट मी एक दोस्त समझ कर बोल दीजे प्लीज हां मैं एक लड़के से डीपली प्यार करते हूं तुम से शादी तो कर लोंगी पर दल में वही रहेगा अब क्या बोलू मैं ना जस्ट लव जस्ट्रू लव हैट्स ओफ इफ डोंट मैंड क्या मैं उसे बात कर सकता हूं प्लीज ओके डायल कीजे ना हलो हलो कौन हलो प्रो जस्ट अ मिनिट हां जो बात आपने मुझसे कही एक बार फिर से दोराएंगी प्लीज तुम से शादी हो गई तो भी दिल में वही रहेगा कार्तिका मैं सोच रहा था कि लाइफ में रिवेंज लेना खत्म हो चुका है लेकिन तुम्हारी वज़े से फिर से चांस मिल गया रिवेंज मतलब मैंने एक लड़की से डीपली प्यार किया था ठीक शादी के टाइम उसका लवर उसे शादी के मंदप से उठा कर ले गया तब ही मैंने डिसाइड कर लिया था मेरी लवर ने किसी और से शादी की है तो मैं भी किसी दिन किसी और की लवर से शादी करूँगा अबे तु पागल हो गया क्या किसी और का इवेंच मुझ पर क्यों देख हाथ की पांचे उंगलिया बराबर नहीं होती है ये मामला भी ऐसा ही है एई क्रो ब्रदर एक हफते के अंदर मैं इस लड़की से शादी करूँगा शादी रोकने के लिए जो तू कर सकता है वो तू कर ले प्यार में धोखा मिलने में जो फीलिंग मुझे हो रही है वो ही फीलिंग तुझे भी होनी चाहिए तेरी केरेक्टर को जानने के लिए तेरे दोस्त का पता लगाना होगा और तेरी capacity जानने के लिए तेरे दुश्मन का, ये एक तमिल फिल्म का डायलॉग है जो तुझे मैं आज हिंदी में सुना रहा हूं, पूरे दिल से, आज से तुम मेरा जानी दुश्मन है, पापा, यो लड़की मुझे पागलों की तरह पसंद आ गई है, इंगेजमेंट नह डारेक्ट शादी कर लेते हैं, एक हफते में शादी कैसे हैं, और शादी भी एक मेंटल के साथ, आप सिर्फ हाँ बोलो उसे उठा कर ले आते हैं, ये तु बेवकूफ है क्या, प्यार करने वाली लड़की कोई उठा के लाता है क्या, मेरे भाई तु तो केशों को पसंद ह प्रोब्लम क्या है, भाई तो गाउं में नहीं था ना, एक सप्ता नहीं था, सैसुडाल गया था, कहली ही तो आया हूँ, मैं जुसे प्यार करता हूँ, वो वीरा मुत्तु जी की बेटी है, मुत्तु जी की बेटी, लेकिन तुने तो केशों का डिटेल वांगा था ना, मि तु तमीर वाला है ना, क्या बात कर रहा है यार, मैं बचपन से मेगा स्टार का फैन हूँ, उनकी स्टाइल में मैं डैन्स भी करता हूँ, अब चुब बैटना, मुझे तो वही लड़की चाहिए, लड़की तभी मिल सकती है जब ये दोनों गाउं एक हो जाएंगे, और मास्टर जी को पता है, गाउं के जगड़े के बारे में कहानिया सुनाते रहते हैं, अगर एड्रिस चाहिए, तो भाईस आप से पूछो, अरे बड़े मिया, बड़े मिया, आपके गाउं की कहानी जाने के लिए कॉले से लड़के आया है, बहुत खुशिकी बात है, एक सम 1973 की है, जब मदरास और तेलगू को अलग अलग राज्य बनाया जा रहा था, तिरूपुरम गाउं के लोगों को ये सुचित किया जाता है कि मदरास से आंधरा अलग हो रहा है, इसलिए राज्य सरहत का दिर्वान हुआ है, इस प्रकार जो सरहत है वो तिरूपुरम के कर दीजिए, फिर इस गाउं को दो हिस्सों में अलग-अलग बाट दिया जाएगा, ऐसा केंदर सरकार का ओरर है, यह कैसी बाते कर रहे हैं तुम, अगर यह बात हमारे जमीदार को पता चली, तो जानते होना क्या होगा, इस गाउं के जमीदार को ने पता है, भूपती तो की! यह! राम आदूर केशव की! जाए! राम आदूर केशव की! जाए! भाई-भाई की तरह मिल जुल कर रहने वालों को अलग करने वाला, तू कौन है? सहाब, यह केंदर सरकार का आदेश है! बन कर! यहां की हम सरकार है! हमारा राज्य है! हम हमेशा साथ रहेंगे और साथ मरेंगे! तू ने क्या सोचा? तू हमें अलग कर देगा! तेरी सवाधितों हम लोग बनाएंगे! हमारे बीच में लकीर कोई नहीं खीश सकता! सूचा था कि हम ऐसे ही मिलजुट कर रहेंगे. लेकिन इस तरह ता सिखनीचर करके हम लोग फिर अलग हो गए! ये क्या? पहले तो मिलजुल कर रहे के बुला अगले दिन ही, साइन करके सीधे-सीधे अलग हो गए? अच्छा, इस बीच क्या हुआ था? थे लगता है सरदी हो गई हे कंबल देना ना भाई कंबल की जरौत नहीं है द्यादा जीको दौरे पड़े हैं हैँ है । कल रहा है कुल रहा है है हा तो किसे पर बात कर लाई से मैं है कि वे और गल्फिंट का होने वाला खती यूँ गया है अब थो अनिया में अधर को कि अ है धुकि चल। है अधर है था था थे अधर चल। कि अ उन्हें होश आ गया है अधर जी उस दिन उस दिन बोलकर आप बेहोश हो गया है क्या हुआ था उस दिन भी मुझे फीट्स आया था और में गिर गया था उसके बाद क्या हुआ मुझे कुछ पता नहीं अरे तो इनको उसी समय निकल देना चाहिए था ना अबे चल चल यहां से असल में गाओं के जगड़ी की वज़े पता लगा नहीं होगी आप लोग यहां पर कैसे तुम्हारे पापा को फोन आया था हेलो मैं आपकी बहु का होने वाला पती बोल रहा हूं रॉंग नंबर ब्लडी फूल हेलो कभी दस भिखारियों को एक साथ खाना खिलाया तुम्हें जो फोन फट से कट कर रहे हो प्री है क्या तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है यार प्रॉब्लम मेरी नहीं आपके बेटे क वो ची से फ्यार करता है मैं उसे शादी करने वाला हूं ये जानकर उसे बहुत रहा है कल से सैड़ भी होगा और पर सो मैड फिल होगा तुम डwide उसलीए उससे समहाल लो उसने आपको फोन क्यूं किया था अब ये हमें क्या पता तुम्हारा फोन स्विच्ड ओफ आ रहा था तुमने फिर से क्या आफ़ाद खड़ी कर दी ये जानने के लिए हम आ गाए एक मिनिट हूँ जब से मेरी लवर मुझे छोड़कर गई है मेरे लिए एक एक दिर काटना बहुत मुश्किल हो गया है नोट बंदी में प्लैक मनी पकड़े जाने पर जितना दुख होता है ना उतना है दुख तुझे भी होना चाहिए टाइम नहीं है को ब्रदर शादी के कार्ड और दे चुका हूँ मैं कुछ तो फाइट करो को ब्रदर इस गिदिंग टू यो नो लेजी देखते हैं किसमें कितना है दम काउंड ओन बिगिन सांबर या दम बिरियानी शंकर या राजा मॉली हुआ क्या था सुन बेटा हमेना ये गाउं चाहिए और ना ही वो लड़की हमारे साथ चलना बेटा ये बात आपको कहनी चाहिए खुशी से रहने वाले लड़के को यहां भेज दिया अगर कुछ हो जाता तो मा क्या मैं कभी भी किसी लड़की के पीछे भागा क्या कभी किसी से बात की लेकिन उसे देखने के बाद मेरा मन सीधे हो उस पर आ गया अक्सर मैं जगडा जगडा करता था लेकिन अब मैं जगड़ों से बहुत दूर रहना चाहता हूं मा तो सुचिए मुझे लड़की कितनी पसंद है आप चाहते हो ना कि मैं जिन्देगी में हमेशा खुश रहूं मैं खुश तब ही रह सकता हूं जब वो मेरी लाइफ में होगी ये सब क्या है बेटा तु जब इसे जगड़ा करने के लिए मना किया था तब ये माना था क्या अब इसे प्यार करने से मना करेंगे तब मान पाएगा मेरी बात तो सुनिए इसे कुछ भी नहीं होगा जब बेटा तुम अपना काम करो हम उस लड़की को हैदराबाद ले कर जाएंगे थैंक्स पिता जी यह एची है ना सही का यह रख दीजिए अरे सुन तुने कुछ खाया या नहीं खाया कुछ दर पहले ही किरा खाया था ठी खा खाके मोटी हुई जा रही है डूपकर कहीं कि हरो जितने योग मरते हैं पता नहीं यह बुढ़िया कब मरेगी ठरकी कहीं कि कि एक जाने तुक सब्सद्स करेंगे हरसं हुआ किंस सब्सक्रीन नमख्त prediction नमस्ते नमस्ते र्वाई कैसे हैं चाहते हैं है काड़ प्रिंट्स हो गये हैं सेंटीमेंट की मुताबिक सेकेंड काड़ आपको देने आया हूं पर सेकेंड काड़ क्यों अकड़ बकड़ तो जल्दी हल्दी लगा कर दे दो ना सम्धी जी अब भीक भी हल्दी कहां से लगाऊ मैं मिल गई हल्दी एक मिनिट पूरे चेहरे जूला यहां पर बांती है आप शादी में जरूर आईएगा सीरियसली क्या लोग है बेटा ती या कॉफी आपकी बेटी मतलब यह कहना चाहरा है कि आपकी बेटी और मेरा बेटा जॉइंटली कार्ट डिस्रिबूट करेंगे क्यों है ना सुपर माइड़ डाड़ बकड़ बुला उसको मेरे सर में दर्द है मैं कहीं नहीं जाओंगी माँ तुम्हें बोल रहा हूं जा कि उसे तयार करो वैसे आप लोग कहां जा रहे हैं अकड़ बकड़ मतलब तुम इनकी बेटी को लेके जा रहे हैं तो बताना तो जरूरी है ना अच्छा उसके कॉलेज में कॉलेज में नहीं भेजोगे वह सर में दर्द है ना अच्छा पर्गत के साइस की सहिली भी है कथा कहीं कब अब फ्रेम में आ गई हो तो साथ ही चलो आओ जो सालह देनी थी वह देदी है ना यहीं कि इसके साथ शारी कैसे करोगी एक बार तो सोच लो लाइफ में कॉम्प् अख्वासी सलाह देने के लिए तुम जैसी बेस्ट बनी होती है मैंने कोई सलाह नहीं दी से पता है तुखाने के अलावा और कोई सलाह दे ही नहीं सकती मुझे पता चल गया है कि लड़की बहुत खुबसूरत है ना जी बगल में एक बफैलो भी तो है हेलो ब्रो तेरी ल इसलिए मैंने प्लास्टिक का कार्ड प्रिंट करवाया नहीं फटेगा हलो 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 यह फायर प्रूफ एजब अभी नहीं फेकेंगे तो गिर जाएगा ना गुच्सा गुच्सा खुद को मार ब्रो खुद को मार ब्रो एसे एमोशनल एक्सप्रेशन जाता हूं तेरे चेहर तुमसे बात करनी है तुमसे बात करना चाहती है जा जो कुछ बोलना आज भूल दे न समझा समझ doing meansandır कर लेगा इतना कॉंफिडेंस भी एसकता बरोस है कोई डाऊट तो नहीं है कोई शक है आपको विश्वास है न, इस पानी को इस बॉटल में डाल कर दिखाई है, इसलिए मेरे सामने ये फाल्चु डालोग मत मारा करो अंगल, किसी अनबढ़ गवार के सामने मारना, मेरे सामने नहीं, क्यों इस बत्तमीज के मूँ लग रहे हैं आप भी, लिप लॉक कर लेते हैं, गुद टाइमिंग है, तेरा बैट टाइम आगे है, आणटी, साथ चलूगी मेरे, तुम्हारे पगेर में नहीं जी चकती, और अपने पापा को छोड़ कर भी नहीं जा सकती, अरे पापरे, कले ये मिल रहा है, और शादी मेरी होगी इस लड़की से, तो इसको बहुत बुरा लगेगा, कितना मज़ा आईगा, है ना अंकल, मौके पर चौका मारूंगा मैं, तो गल्ती से इंसानों में पैदा हो गया है, रहे, I love you, अंकल, अरी, मुझे बस तो में जा है, अरी, मुझे बस तो में चाहिए, सर, एक गंटे के लिए आपकी कार चाहिए, रिखा, किस दे दो, अरे, मैंने कीस देने के लिए कहा था, किस नहीं, ओ, सारी, सर, देख रहा हूं, जब से यह आया है, तुम बहुत बदल गई हो, नो डाउट, अरे, उतरो, उतरो, जल्दी उतरो, पता नहीं क्या क्या करना पड़ेगा, अरे, बबुराओ, सर, ये बुड़े लोग यहां क्यों आए हैं, सर, देखने से नहीं लगता कि आए हैं, या उठा के लाए गए हैं, क्या कह रहे हो, चाड़िये, चाचा जी, आज कल पूढ़ी और्टों को भी उठा कर ले, अरे, साखुब ले, चाड़ाओ, बाया मो के चक्कर में का मिलमत पड़ना देडा, तू भी अपने गाउं से गाया, अरे, बंदर कहीं के मैं पापड को देखने आई थी कि कहीं का उवे ना ले जाए, और तू वहां से मुझे उठा कर ले करा गया, अगर ये बात मेरे बेटे को पता चल गई न, तो वो तुम सब लोगों का गला काट कर रखतेगा, हाँ, गला काटेगा, तुम्हारे घर आकर करेंट लगाया, तब तो कुछ कर नहीं पाया, ये हमारी जगह है, चुप चाप बैटी रहो, वरना अतरक की तरह छिल के फेक दूँगा, यू ओर ड्राइफ रूट, दादा जी नाना जी मुझे माफ करना, कोई दूसरा रास्ता नहीं था मेरे पास, एक जमाने में जब सब लोग एक साथ रहते थे, आज इतने अलग की हो गए बताईए, ये पूछने वाला तू कौन होता है, उठा के लाया है, तो कुछ भी पूछेगा हम बताएंगे क्या, एक बार जहां थूख दिया ना, उसकी बात जुबान पे नहीं ला सकता, इससे पहले की कुछ हो, हम लोगों को शराफत से जाने दो, ये क्या बोल रहे हो, वो क्या कह रहे हैं और तुम क्या कह रहे हो, मूचें सिर्फ तुमारे पास ही हैं, हमारे पास नहीं, तुझे तो वह वहीं काट देता, अपनी बेहन की शकल देखकर छोड़ दिया, ये तुम चुप रहो, ज्यादा बखवास मत करो, हमने जो भी किया है सोच समझ कर किया है, हमसे अपनी तुलना मत करो, अरे ओ स्वामी, साथ में हमने जन्द नहीं लिया तो क्या, साथ में हम पले बड़े तो हैं ना मेरे बाई, इतने साल हो गए हमें अलग हुए, एक साड़ी भी भेजी तुमने उसे कभी, और याद है जब वो पेट से थी, एक हल्दी की गाट भी नहीं भेजी तुमने, और तुम्हें अपने बेहन और जीजा याद हैं, जब वो मर रही थी बेचारी, तो भाईया भाईया कहकर आखरी वक्त में तुम्हाराई नाम ले रही थी वो, कहां से आया ये पता नहीं, दो गाओं को मिलाना चाहता है, जो पता है बता दो, लेकिन यहां भी लड़ाई कर रहा हूँ, देखो बेटा, मैं बताता हूँ सब कुछ, ये जो बात है वो सन 1978 की है, दादा जी, उतना टाइम नहीं है, हम साथ मिलकर रहेंगे, साथ ही उपर जाएंगे, समझ गया ना? साथ जीएंगे, साथ मरेंगे उत्तिन सरकार के आदमियों को वापस भेज देने के बाद सब लोग खुशी में दावत कर रहे थे सब लोग मिलके आपस में खाओ हम साथ जीएंगे, साथ मरेंगे मरेंगे बिलकुल नहीं, हम साथ में रहेंगे हाँ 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 हमें कोई अलग नहीं कर सकता है सही का उसके बाद अंदर क्या हुआ पता नहीं अंदर तो दोनों गए थे गले में हाट ढालकर पर बाहर आये तो दोनों खूण को लग पर तेल को वाड़ों के विश्वास मत करना काट डालो सब्कूर अब तक जो लोग भाईयों की तरह रहते आ रहे थे वो अब दुश्मन बन गए थे तोनों के बीच में एक धिवार खड़ी हो गई थी दरार पड़ गया उन रिष्टों में तब भी एक दूसरे को मारा आप भी मार रहे हैं उस रूम में हुआ क्या था ददाजी उस दिन उन दुनों के बीच उस रूम में क्या हुआ था कोई भी नहीं है जो इस बात को बता सकता हो चलो रहे अरे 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 सार इन लोगों को छोड़ कर तुम कहा जा रहे हैं आप भी इनको छोड़ दो रेखा किस किस मागा तो किस दे रही हो हालो कार्तिका गाओं के जगड़ की वज़े ही पता नहीं चल पा रही है और तुम्हारे घरवालों को समझाने का वक्त नहीं है तुम चलियाओ मेरे पास हरी तुम्हें मेरी सिच्वेशन समझ में नहीं आ रही है मैं तुम्हारे साथ चली गई तो सब लोग मेरे पापा को ताने मारेंगे मेरी फैमली तो जीते जी मर ही जाएगी ऐसा कुछ नहीं होगा तुम सिर्फ हां बोलो मैं अभी आकर तुम्हें ले जाओंगा तुम्हें तेरे जैसे लड़के को ठुकरा रही है लगता है वो तुसे प्यार नहीं करती समझ गया तू सुन रहा है ए अकेले पी क्या ना दो ना मातम कर ना बेफिजूल है जिसको दे दी थी ये जा मैंने मर मर के जिसको चाहा मैंने वो सब कुछ ना था मेरे नसीब में उसके लिए ही तो हमने धोड़ा जाना रबला लगता है ये तो हनी इश्क है बड़ा पनी अब तो समझा है यही सब कुछ खो कर जाना है यही लगता है ये तो हनी इश्क है बड़ा पनी अब तो समझा है यही सब कुछ खो कर जाना है यही बड़ा है पनी बड़ा है फनी, बड़ा है फनी, बड़ा है फनी चाहरे मर के, चाहरे मिट के, दिवाने हो गए थे हम तो जिसके दिल से हम यार करते थे प्यार, पागल कर डाला था हम को जिसने तेरी बस मैं हूँ, किया था वादा, अब यान मैं तो मींद से जागा बिछडे दोनों क्यों आए समझना, क्यों मुझ से किया था इश्क में तूने ये बादा लगता है ये तो हनी, इश्क है बड़ा पनी, आप तो समझा है येही, सब कुछ को कर जाना है येही इसा है ये तो हनी, इश्क है बड़ा पनी, आप तो समझा है येही, सब कुछ को कर जाना है येही अरे बेटा, इस गाओं के बारे में, बेटा, एई बेटा मेरा बेटा रो क्यों रहा है? चलो, बेटा, मारो, पाप, मारो, पापा को मारो हसो तो बेटा असी नहीं आरी है पापा एई, तुझे मैंने आज तक कभी हारते हुए नहीं देखा है बेटा आज भी तुन यहारेगा इस गाओं के जगड़े के बारे में जानने के लिए मैंने रिवेनियू रिकॉर्ड की चान मिन की ये देख, ये इंफोर्मेशन मिलिये मुझे सन 1978 में दोनों जमिनदारों की जमीन का एक बड़ा हिस्सा एक ही आदमी के नाम से ट्रांस्फर हुआ है देखना ये ये ये, हुआ है लिकॉर्घ्टरर सबस्दा कीवर्टर्दरण कीमी यह जो जो तेलगुगा वाला लड़का है ना वो सरपंजी के घर में घुच गया है और हम सब को बहुत मारा है वो लड़का घुस्ते में आके कई सरपंजी को मार ना दे अब जल्दी से आ चाहिए वह कॉलेज वाला लड़का है ना वो घुस्ते में सरपंजी के रूम में चला गया है पता नहीं क्या करेगा मुझे तो बहुत इंटर ने करा है भाई ना सरवे संतो निरामया सरवे भद्रान पाश्यंतू मा कश्चित दुख भाग भावेत गण्या को लेकर आईये यह सब कहसे हुआ बताता है या तेरा सर फोड़ दू मैं बताता हूं बताता हूं मैं उस दिन आओ दोस्त आजाओ आज बहुत ही खुशी का दिन है यह मेरी तरफ से तुम्हें जो भी चीजें पसंद हैं वो सब यहां पर मौजूद हैं डायना अरे मेरे दोस्त दिल हो तो तेरे जैसा मेरे दिल के अंदर जो रूप बसा था उस डायना को लेके तुम्हें से आया डायना तेरी नहीं डायना मेरी है दोस्त वाटर यू टोकिंग वो मेरी गल्फ्रेंड है अरे अंग्रीस लूग बटवारा करके चले गए लेकिन इसे मुझे देखे गए यह कैसी बाते कर रहा है तुम्हे पांच साल से छे मैने मेरे पास रहती है और छे मैने लंडन में अरे पागल वो जो लंडन बोल रही है न वो पहाड़ी उपर मेरा बंगला है अरे पागल हो गया क्या लंडन तो इसी बंगले का नाम है हमारे साथ आगमी छोली छे महीने तेरे साथ और छे महीने मेरे साथ यह तो धोका है इसमें कोई धोका नहीं है जिसे जो समझना है सम तुम्हारे देश में होता होगा यहां नहीं होता अगर यह गलत है तो तुम लोग यहां क्या कर रहे हो है यहां करने का टाइमना है के लुडा यह नहीं है यह घृटकर नहीं से भीत और पैंसा कि आइने मतला आउरत के लिए एक दूसरे को मारा आरे आउरतों के लिए कितने ये दोए है उसमें से ये भी एक है ये बात आपको कैसे पता चली वहाँ एक फ्रेम में पहले एक बच्चा था वह बच्चा मैं ही हूँ शीज माई मम्मी लेकिन वो तो एक अंग्रेज है ना अरे गाउं की धूपी ऐसी है तुझे क्या पता मैच हो गया बस अच्छा तुम जमीदार कैसे बन गए अरे उनके पास बहुत सारे जाइदा थी ना प्रॉफाइल निकालो कर दो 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 कर तुम्हारे दादाओं ने परस्टनल जगड़े को तेल गो और तमिल जगड़े में बदल दिया अगर ये गाउवालों को पता चला तो पूरा गाउव एक तरफ और तुम दोनों का परिवार एक तरफ हो जाएगा अब कोई option नहीं है तुम दोनों एक हो जाओ और आप मुझे अपना दमाद मना दो केशा जो चलेगे उनके लिए जखरने से क्या फायदा या तो माफी मांग या ये गाउव छोड़ कर जा अरे मुझे तुझे अच्छा दमाद और कहीं नहीं मिल सकता मुझे तुमारी जगे कोई और लीडर होगा हमें पता है हमें क्या करना है धोके बास तुझे छोड़ूँगा नहीं जहां हमारे दादाओं ने जान ली थी हम वहीं पर जबान दे रहे हैं आज के बाद हमारे बीच कोई जगड़ा नहीं होगा और इस गवाह के तौर पे मैं अपनी बेटी की शादी इस तेलगुवाले से करवा रहा हूँ साथ जियेंगे साथ मरेंगे साथ जियेंगे साथ मरेंगे साथ जियेंगे साथ मरेंगे साथ जियेंगे साथ मरेंगे सुनो जी देखा मेरे आइडिया ने कैसे काम किया मैंने इसे जगड़ा करने के लिए जगड़ा करने वाले गाओं में बेजा था लेकिन इसने दो दुश्मन गाउं को मिला कर एक कर दिया क्या समझती हो हमारी जायदाद पर कबजा करके तो हम पर राज कर रहा था शादी हो जाने तो फिर बताता हूं देखो हम लोग एक दुश्य का राज नहीं खोल सकते अगर हम मेंसे किसी का वी राज खुला तो गाँवाले उसे धक्के मार के निकाल देंगे इस उम्र में शोभा नहीं देगा तो जो चल रहा है उससे कंटिन्यू रहने दो अच्छा सुनो वो रिवेंज बैन की क्या कंडिशन है किटनापिंग के बाद तो दादी पूरी तरह बदल गई है वो कह रहे थी कि उसकी फिक्र मत करो मैं देख लूँगी कमाल हो गया यार पापा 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 बहुत मुश्किर हो रही है अच्छाला हेंहाँ , पुरत बदलना ही पड़ेगा उसकी कोई जिरूत ने लडकी वालों ने दू ला ही बदल दी है क्या किया बखवास कर रह रही है पापा , लडके को बन फल्चब थे नא कि दूले को बदलेगे समझा अप खेलना ही पड़ेगा वज तेटे तो कहते हैंज प्जय को छाओी है याला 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 याल? है जूब ड़ा याला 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 याल?